Hello and welcome everyone, this side Mahendra Singh and you are watching Unacademy NEET YouTube channel बच्चों। और आज हम बात करने वाले हैं मंथन की सीरीज में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के पार्ट फाइव पर। जी हाँ, चार पार्ट्स हम कंप्लीट कर चुके हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड का एक रिमेनिंग पोर्शन कंप्लीट करना है यार, तो वो मैं कल नहीं कर पाया, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। ठीक है, मैंने कल अनाउंस कर दिया था कि रात ग्यारह बजे क्लास होगी, but somehow I got stuck somewhere और फिर मैं नहीं कर पाया। खैर कोई बात नहीं, आ, या तो आज या फिर कल में वो आपको मिल जाएगा वीडियो, ठीक है, फॉर श्योर, उसमें आप निश्चिंत रहिए, ठीक है। यस, कैसे हैं आप सभी लोग? So very very good afternoon to all of you. एक बार फटाफट बता दो, ऑडियो वीडियो कंप्लीट क्लियर है? हालांकि वैसे मैं देख पा रहा हूं कि मैं लाइव हो चुका हूं, ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है, परफेक्ट है। Yes everybody, very very good afternoon to all of you. हाँ जी, हाँ जी, जल्दी से शेयर कर दीजिए, बता दीजिए आज हम क्या करने वाले हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Equipotential Surfaces पर, ठीक है, Equipotential Surfaces पर चर्चा होगी और हमारी चर्चा होगी Dipole पर। ये दो चीजें आज हम कंप्लीट करने वाले हैं काफी खूबसूरत तरीके से, छोटी-छोटी चीजों को समझते हुए न्यूमेरिकल्स पर फोकस करेंगे। इसकी प्रैक्टिस session कल होगी, ठीक है। आज आप लोगों को चैट सेक्शन में एक लिंक पिन करके दिख रही होगी, Special class काफी दिनों बाद में ले रहा हूं, तो आज हम डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के डीपीपीस पर बच्चों, Special class में शाम साढ़े पांच बजे, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, राइट। चलिए, तो ज्यादा वक्त गवाए बिना हम कहानी को शुरू करते हैं। और, अ, क्या है आज की कहानी में? So first of all you are watching Manthan, your pathway to all India rank one two thousand. और ये मंथन की टीम है बच्चों जो रात दिन आप लोगों की बेहतर रैंक के लिए हर भरसक सफल प्रयास यहां पर हम कर रहे हैं, रात दिन की मेहनत आपके पीछे लगा रहे हैं, ये सोचकर कि जितनी मेहनत हम कर रहे हैं उसका कुछ प्रतिशत आप भी करेंगे और फिर एक दिन आप इस रैंक में लाई करेंगे और फोन लगाकर कहेंगे भैया मचा डाला, जो सोचा था वो हमने इतिहास रच डाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगर आप Unacademy NEET का यूट्यूब चैनल पहली बार देख रहे हैं और अगर आप यदा कदा की गलती से अगर आप आ गए हैं यहां पर, तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, hit the bell icon also, so that live daily पर होने वाली जितनी भी क्लासेस हैं सब आपको यहां पर बेहतर तरीके से मिल सके बच्चों, right. Telegram channel Unacademy NEET का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, to get the notes from there, to get the special classes links from there, आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इस ग्रुप के साथ साथ आप एक और ग्रुप है बच्चों, ठीक है, हेलो physics, ठीक है, हेलो physics एक्सटेंसिवली आपको वहां पर मेरे वीडियो से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलेगी, तो आप हेलो physics का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहां से भी आपको मंथन के नोट्स अवेलेबल हो जाते हैं। टेलीग्राम चैनल पर जाकर बस सर्च करना हेलो physics, ठीक है, आपको दिख जाएगा। ओके गाइस, तो शुरू करें कहानी Equipotential Surfaces and Dipole. तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ बात कर लेता हूं थोड़ी सी, तब तक आप लोग शेयर भी कर देंगे और चर्चा करते हैं कि आप में से कितने लोगों ने जो है कितने लोगों को इसमें तकलीफ होती है? How many of you got stuck in this? कितने लोगों को इश्यूज होता है? Come on everyone. Very very good afternoon. Hi Sana, hello Mayur, hi Avantika, hello doctor Mukesh. Yes, come on, जल्दी से बताइए कितने लोगों को Equipotential Surfaces में दिक्कत है और कितने लोगों को Dipole में दिक्कत है। आज दिक्कत वाले दोनों टॉपिक एक साथ रखा है, राइट? मतलब कि ये क्लास बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है आप लोगों के लिए, है ना? तो हाथ खड़े कर दिए बहुत सारे बच्चों ने, मी सर मी, है ना? यस, चलो पहले तो शेयर करो यार, फटाफट शेयर नहीं करोगे जब तक नंबर नहीं बढ़ेंगे तो क्लास कैसे शुरू करें, हैं? Me sir, hi sir, hello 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 everyone. हाँ जी, एग्जाम कैसे देना? देखो बहुत सिंपल है यार, रिवीजन करते रहो। physics में तो जितने चैप्टर्स मैंने अभी तक करा दिए सारे एक साथ क्लब करके पूछ लिए मैंने इस बार, ठीक है। और कल हम एक प्री एग्जाम आप लोगों का करने वाले हैं, मंथन प्रश्नोत्तरी होने वाली है, ठीक है। कल सुबह सात बजे मैं आप लोगों के साथ लाइव रहूँगा, सात से दस, तीन घंटे सतत हम physics के सवालों पर वार करेंगे, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस इस तरह के मैं लेकर आऊँगा सो that मंथन का जो एग्जाम कल होगा उसमें आप मैक्सिमम स्कोर कर सकें। And let's target 180 out of 180, ठीक है। क्लियर है? कर दें शुरू कहानी? बहुत बढ़िया। चलिए तो अब यहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जो Equipotential Surfaces वाला चैप्टर है, है ना, Equipotential Surfaces वाला जो टॉपिक है और जो Dipole वाला टॉपिक है, मैं दोनों को साथ-साथ क्लब करके पढ़ाता हूं क्योंकि बहुत सारी चीजें इंटर रिलेट की जा सकती हैं। तो यहां आ जाइए आप, ठीक है, एक बार साथ-साथ देखते हैं चीजों को समझते हुए। तो आज हम क्या करने वाले हैं, तो सबसे पहले, सबसे पहले हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट रिश्ते की, ठीक है, एक बहुत खूबसूरत रिश्ते की, ठीक है। हाँ, उस रिश्ते की बात नहीं कर रहे जिसको तो तुम्हारे दिमाग में आता है, एक ही रिश्ता तुम्हारे दिमाग में आता ले देकर नहीं, ठीक है, कि भैया हम तो बस <laughs> उसी रिश्ते के सोचते हैं, है ना। तो मैं रिश्ते की बात करने जा रहा हूं, ठीक है। तो अब आप सोचिएगा कि आप लड़के वालों की तरफ से हैं या आप लड़की वालों की तरफ से हैं। देखो डांस दोनों को बराबर करने को मिलता है, खाना पीना भी दोनों को बराबर मिलता है। तो हम रिश्ता जो है यहां पर निभाइन करने जा रहे हैं या निश-, रिश्ता हम बनाने जाएँगे। तो हम सबसे पहले कहानी पढ़ेंगे रिलेशन बिटवीन, है ना, रिलेशन बिटवीन किसके किसके बीच में, तो electric potential, relation between electric potential बच्चों and electric field, electric potential and electric field, ठीक है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में हमको रिश्ता बनाना है। तो ये हमने लिख लिया यहां पर हेडिंग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, इन दोनों के बीच में रिश्ता बनाना है। अब सुनना ध्यान से, है ना, बहुत बहुत प्यारा टॉपिक है, बहुत आसान सा टॉपिक है, ठीक है। तो तुम किसकी तरफ से हो तुम बताओ चैट बॉक्स में, है ना।
<laughs> तुम बताओ, तुम दोनों में से जो है किसकी तरफ से हो? तुम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की तरफ से हो या तुम इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ से हो? देखें दोनों का रिश्ता नाता तो बिठाना पड़ेगा और इससे रिलेटेड काफी खूबसूरत इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। अब देखो, अगर यहां पर एक चार्ज है, यहां पर अगर एक चार्ज है Q, जो कि सोर्स चार्ज है, कौन है बच्चों? जो कि सोर्स चार्ज है। सुनिएगा बड़े ध्यान से। इस सोर्स चार्ज की वजह से, इस सोर्स चार्ज की वजह से किसी डिस्टेंस r पर, किसी डिस्टेंस r पर अगर हम देखेंगे बच्चों, किसी डिस्टेंस r पर अगर आप देखेंगे तो there is a point P, there is a point P, कितनी डिस्टेंस पर है? R डिस्टेंस पर। जहां अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा? तो इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा E is equals to K capital Q divided by आप लिखेंगे R स्क्वायर। सेम पॉइंट पर अगर आप पोटेंशियल की बात करेंगे तो पोटेंशियल हो जाएगा बच्चों K Q divided by R। क्या हो गया बच्चों? K Q divided by R हो गया। अब अगर आप यहां पर इन दोनों के बीच में अगर एक रिश्ते की शुरुआत करने जा रहे हैं तो आपको यह समझ आ रहा है कि सर जी अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में हम एक आर से इंटू कर दें, है ना, ध्यान से सुनना, अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड में, अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड में एक आर से इंटू कर दें तो ये क्या बचेगा बच्चों? ये बचेगा के क्यू डिवाइडेड बाय यहां पर आर स्क्वायर का केवल आर रह जाएगा। अरे यहां पर K Q square divided by R square, K Q by R square था ना, एक आर को आपने इधर भेज दिया, ऊपर भेज दिया, तो यहां पर नीचे केवल आर बच गया। ये महाराज किसका फॉर्मूला होता है? ये तो फॉर्मूला होता है पोटेंशियल का। तो तुम क्या लिखोगे? तुम ये लिखोगे कि sir electric field E dot R is equals to क्या आ रहा है? वी, है ना, पोटेंशियल आ रहा है। अब एक छोटी सी बात और है, उसको भी ध्यान से देखिएगा जरा। So V is equals to E R आया, लेकिन अगर हमें इसको डिफरेंशियल फॉर्म में लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, या फिर और करके, और करके हम ऐसे लिखेंगे sir electric field is equals to minus of आप लिखेंगे बच्चों del V divided by del R. अब समझाते हैं कि ये कहां से ले आए एकदम से, ठीक है। डिफरेंशियल फॉर्म में यानी कि बहुत छोटे से डेल्टा आर में बच्चों, बहुत छोटे से डेल्टा आर में अगर आप इस चेंज की बात कर रहे हैं तो यहां पर बनता we by are, तो हमने इसको लिख लिया del V by del R. Sir minus तो था नहीं, आप माइनस कहां से लेकर आ गए? माइनस तो था नहीं, इस माइनस के पीछे की क्या कहानी? आता है क्वेश्चन ये कि ये माइनस कहां से लेकर आए, कौन दिया ये माइनस, क्यों लिख दिया अचानक से? भाई E is equals to V by R था, बात समझ आई। Del V by del R लिखा, बात समझ आई कि आपने छोटा पोटेंशियल, कम पोटेंशियल, कम डिस्प्लेसमेंट यहां पर, अ, जो है पार्शियल चेंज आपने लिख लिया। Del V by del R तक कंफ्यूजन नहीं था, कंफ्यूजन हुआ इस माइनस साइन के साथ। ये माइनस कहां से लेकर आए, है ना। अब देखो भाई, इस माइनस के कहानी के पीछे ये बस राज इतना सा है, है ना, माइनस की कहानी के पीछे राज इतना सा है जो हम डिफाइन करते हैं यहां पर। सुनिएगा एवरीवन, अब यहां पर क्या है, माइनस की कहानी को समझते हैं। क्या करते हैं बच्चों, माइनस की कहानी समझते हैं। क्या करते हैं सर, माइनस की कहानी समझते हैं कि भाई ये माइनस कहां से आया, माइनस की कहानी, ठीक है। अब देखिएगा जरा, माइनस की कहानी माही भैया की जुबानी। यहां पर आपके पास एक चार्ज है जो कि सोर्स चार्ज है, सुनिएगा कहां पर रखा है, जीरो कॉमा जीरो पर, यानी कि ओरिजिन पर, है ना। अब इधर इलेक्ट, अरे भाई लाइन सीधा सीधा नहीं बना यार, ठीक है, लाइन जो है सीधा सीधा बनना चाहिए था। ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है बच्चों, this is the direction of electric field everybody. अगर ये पॉजिटिव चार्ज है, अगर ये पॉजिटिव सोर्स है, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होगा, डायरेक्शन होगा, ठीक। सपोज ये वन यूनिट का वैल्यू है, सपोज ये टू यूनिट का वैल्यू है, सपोज ये थ्री यूनिट का वैल्यू है, है ना। ध्यान से सुनिएगा, वन यूनिट सेपरेशन, टू यूनिट का सेपरेशन, थ्री यूनिट का सेपरेशन। चार्ज आपको पता है। हम आपसे ये पूछ रहे हैं कि यहां पर पोटेंशियल we one है, यहां पर पोटेंशियल we to है और यहां पर पोटेंशियल we three है। कैलकुलेट करो जरा। फॉर्मूला आपको पता है, पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है के क्यू डिवाइडेड बाय are, है ना। तो यहां तुम we one को क्या लिखोगे, we one को लिखोगे के क्यू डिवाइडेड बाय वन। यहां तुम we to को क्या लिखोगे, के क्यू डिवाइडेड बाय टू। यहां तुम we three को क्या लिखोगे, के क्यू डिवाइडेड बाय थ्री, है ना। समझो ध्यान से, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में अगर कोई बंटी आगे बढ़ेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में अगर कोई बंटी आगे बढ़ेगा, ठीक है, तो उसे अलग अलग पॉइंट पर पोटेंशियल मिलेगा। पहले पॉइंट पर पोटेंशियल के क्यू है, दूसरे पॉइंट पर पोटेंशियल के क्यू बाई टू यानी कि आधा हो गया, तीसरे पॉइंट पर पोटेंशियल के क्यू बाई थ्री यानी कि थर्टी थ्री परसेंट रह गया, और आगे चलेंगे के क्यू बाई फोर ट्वेंटी फाइव परसेंट रह जाएगा। तो इसका मतलब यह है इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है। क्या हो रहा है बच्चों? है जी, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में पोटेंशियल क्या कर रहा है, डिक्रीज। तो ये माइनस साइन क्या बताता है, ये माइनस साइन बताता है जो V है क्या करेगा बच्चों, डिक्रीजेस। V क्या करेगा, decreases in the direction of, in the direction of electric field, in the direction of electric field. इसलिए यहां पर मैंने माइनस साइन लगाया। अब क्लियर हुआ सब लोगों को, एवरीबॉडी, यस और नो? ठीक है, potential always decreases in the direction of electric field. आप चाहें तो प्लस चार्ज के लिए समझा, सेम आप यहां पर माइनस चार्ज के लिए भी कर सकते हो। माइनस के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती, टुवर्ड्स। माइनस के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती, टुवर्ड्स, है ना, फोर नेगेटिव सोर्स। मैं यहीं पर कर दे रहा हूं, जरा सी जगह में माइनस की कहानी यहीं पर समझ ले, है ना। तो अगर आप यहां पर सोर्स को क्या कर देते बच्चों, नेगेटिव कर देते। नेगेटिव अगर तुमने सोर्स को किया तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा हो जाता। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा होता तो यहां पर माइनस के क्यू होता पोटेंशियल।
यहां पर पोटेंशियल होता कितना, तो माइनस का के क्यू बाई टू होता। यहां पर पोटेंशियल कितना होता, माइनस का के क्यू डिवाइडेड बाई थ्री होता। आपको एक बात पता है, नेगेटिव में वैल्यू जितनी बड़ी वो उतनी ही छोटी, नेगेटिव में वैल्यू जितनी बड़ी वो उतनी ही छोटी। तो ये वाला पोटेंशियल सबसे कम, ये वाला उससे थोड़ा ज्यादा, ये वाला सबसे ज्यादा। तो फिर नेगेटिव सोर्स के लिए भी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है। तो ये स्टेटमेंट अपने दिमाग में गांठ बांध लो, अगर कुछ गांठ बांधने का आपके पास है तरीका तो, राइट। आई बात समझ में? तो रिश्ता क्या बना सर? रिश्ता बना E is equal to minus of del V by del R। ये है इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल का खूबसूरत सा प्यारा सा रिश्ता। इसी रिश्ते की शुरुआत अगर हम यहां पर थोड़ी सी ऐसे डिफाइन करें, आपने डिफाइन किया E is equals to minus of del V divided by del R। आप इसको और करके लिख सकते हैं del V can be written as minus of E dot dr। बच्चों क्या लिखेंगे? Minus of E dot dr, है ना। ये वेक्टर है और ये वेक्टर है और ये डेल वी एक स्केलर क्वांटिटी है। ये कैसा है बच्चों? ये डॉट प्रोडक्ट है। कैसा प्रोडक्ट होना चाहिए? It must be dot product, ठीक है। क्यों? क्योंकि इन दोनों का, इन दोनों का वेक्टर मल्टीप्लिकेशन डेल वी है और डेल वी क्या है? डेल वी एक स्केलर क्वांटिटी है। तो कभी भी दो वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन अगर रिजल्टेंट स्केलर है तो वो प्रोडक्ट कैसा होना चाहिए? डॉट प्रोडक्ट होना चाहिए। ये बात भी समझ में आ गई है ना। अब एक बात और है, अगर आपने यहां पर डेल आर लिया यानी कि पार्शियल चेंज की बात करी, थोड़ा सा, है ना। देखो दो बातें हो सकती है, एक तो माही भैया यहां खड़े और यहां से खिसक के, है ना, कैमरे की इस फ्रेम में यहां आ जाए, सिग्निफिकेंट चेंज हुआ, सिग्निफिकेंट चेंज हुआ, माही भैया चार पांच कदम चल ली है। लेकिन अगर, अगर मैं यहां पर खड़ा रहूं, this is my initial position और मैं केवल इतना आगे बढ़ा, सो दिस इज डेल आर, है ना बच्चों। अगर आप यहां पर देखोगे तो दिस इज डी आर, छोटा सा चेंज, लेकिन अगर मैं चलकर पूरा यहां आ गया so this is delta R. तो यही जो रिश्ता है, इसी रिश्ते को आप और करके ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, that can be written as delta V, potential difference, जिसको आप हमेशा लिखेंगे V final minus V initial, और वो हो जाएगा माइनस आपका ई डॉट डेल्टा आर, और इनटू में आप यहां पर लिखेंगे कॉस ऑफ थीटा, जहां पर थीटा क्या होगा, थीटा होगा angle between electric field and आपका potential, electric, sorry, electric field and potential नहीं, इलेक्ट्रिक फील्ड और आपका डेल्टा आर के बीच में एंगल होगा। डेल्टा आर क्या है? Separation between the two points बच्चों। डेल्टा आर क्या होगा? Separation between the two points. यहां तक सबको समझ में आया? क्लियर है एवरीवन? Is then clear? Hmm, बहुत बढ़िया, सो जाइए अनुराग, अनुराग मिश्र सो जाइए, ठीक है। आपके दोस्तों का जब मेडिकल में सिलेक्शन होगा तब आपकी नींद अपने आप खुल जाएगी दोस्त, ठीक है। बहुत बढ़िया, यहां तक क्लियर है सब लोगों को E is equal to का रिलेशन क्या है और ये दो रिश्ते समझ में आ गए, बहुत बढ़िया। कई बार जब मैं बच्चों से बात करता हूं और जब क्वेश्चन देते हैं सॉल्व करने के लिए तो वो कहते हैं एक परेशानी है सर। मैंने कहा किस बात की परेशानी है? कहते हैं ना जब भी हम फॉर्मूला लगाते हैं जैसे V final minus V initial, तो ये माइनस का कंसिडरेशन हम कई बार भूल जाते हैं, याद नहीं रहता न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त, और फिर ऑप्शन गलत आ जाते हैं, है ना। ऑप्शन क्या हो जाते हैं? गलत आ जाते हैं। कैसे गलत आ जाते हैं? आना चाहिए था माइनस पंद्रह, टिक कर दिया प्लस पंद्रह, हो जाता है। क्या करें भाई, मानव स्वभाव है, जब तक गलतियां करेंगे नहीं सीखेंगे नहीं, है ना। तो कुछ लोग होते हैं जो गलतियां करके सीख लेते हैं और कुछ लोग होते हैं जो रिपीटेटिवली गलतियां करते ही रहते हैं। भारत में सब तरह के लोग चाहिए, देखो, है ना। किसी ने कहा था कि अगर आप इंडियन इकोनॉमी को ऑब्जर्व करेंगे तो 97% लोगों की पूंजी केवल तीन लोगों, तीन परसेंट लोगों के पास होती है, और अगर उन 3% लोगों की पूंजी को आप इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दो हर एक व्यक्ति में, तो एक साल भर के अंदर अंदर तक वापस वो सारी की सारी पूंजी उन 3% लोगों के पास पहुंच जाती है। क्यों? 97% जनता गलती से सीखती कहां है? एक गलती करी, दोबारा दूसरी गलती करी, अपने मूल्यों पर कभी विचार ही नहीं करते, कभी सोचते ही नहीं कि यार मैं जो कर रहा हूं, ठीक है, मैं किन लोगों से मिल रहा हूं, उन लोगों का मेरे जीवन में क्या इंपॉर्टेंस है, उन्होंने मेरी पर्सनालिटी को, मेरी, मेरी ग्रोथ को आइडेंटिफाई किया है, सपोर्ट किया है, नहीं किया है। मिल रहे हैं किसी से भी, गवा रहे हैं वक्त को उसी तरह से, न कभी समय का ऑडिट करते हैं, न कभी अपने मित्रों का ऑडिट करते हैं, न जो हम पढ़ रहे हैं उसका ऑडिट करते हैं, बस ऐसी जिंदगी चली रहती है, ठीक है। चलिए खैर छोड़िए, सवालों पर बात करते हैं, परीक्षा उससे निकलेगी, है ना, प्रवचन से परीक्षा नहीं निकलती। चलो प्रवचन से परीक्षा नहीं निकलेगी तो सवाल करते हैं और सवाल के साथ सीखते हैं। पहला पहला सवाल आप लोगों के लिए यहां पर बना रहा हूं बच्चों, ठीक है, वेरी वेरी फर्स्ट क्वेश्चन। अच्छा मैं पहले बता दूं, इसका प्रैक्टिस session कल होगा, ठीक है। इसका जो प्रैक्टिस session है बच्चे, ठीक है, जम कर करेंगे हम, तो इसका जो प्रैक्टिस session होगा वो होगा कल, ठीक है, और प्रैक्टिस session होगा टुमारो 5:30 Special class में, ठीक है। टुमारो 5:30 टू 6:30 का जो टाइम इंटरवल होगा उसमें हम प्रैक्टिस करेंगे ढेर सारे questions, equipotential surfaces, relation between electric field and potential, और साथ ही साथ इलेक्ट्रिक Dipole, सब पर चर्चा, राइट। अभी यहां पर आ जाइए, इलेक्ट्रिक फील्ड आपको यहां पर गिवन है, इलेक्ट्रिक फील्ड आपको यहां पर गिवन है कुछ इस तरह से, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड आपको गिवन है E is equals to 15 volt per metre, ये आपको दिया हुआ है। और किसी ने आपसे ये कहा है है ना, कि यहां पर एक पॉइंट है पॉइंट ए, ठीक है, और यहां पर एक पॉइंट है पॉइंट बी। क्या है बच्चों, पॉइंट ए और पॉइंट बी। पॉइंट ए पर जो पोटेंशियल है V A, that is given to you 30 volt. कितना दिया है आपको, 30 वोल्ट दिया है। पॉइंट बी पर जो पोटेंशियल है वीबी, वो तुम्हें निकालना है और ये सेपरेशन तुमको 2 मीटर दी हुई है। ये सेपरेशन कितनी है, 2 मीटर। एक सवाल ये है, आप इसे ट्राई करके आंसर बताइए फटाफट से, तब तक मैं आपके लिए एक और सवाल तैयार कर देता हूं, ठीक है, तब तक मैं एक सवाल और तैयार कर देता हूं। एवरीबॉडी राइट, चलिए लग गए काम पर, आंसर आ गया। यहां पर पॉइंट ए है, पोटेंशियल है इसका 30 वोल्ट, राइट, ये वही आपकी 15 वोल्ट पर मीटर की इलेक्ट्रिक फील्ड है राइट साइड, ठीक है, और यहां से 60 डिग्री पर, ठीक है, कितने एंगल पर, 60 डिग्री के एंगल पर आ, 2 मीटर की दूरी पर एक पॉइंट है, that is point B, और पोटेंशियल एट पॉइंट बी आपको कैलकुलेट करना है। These are the two questions, these are the two questions, come on everybody, these are the two questions. जल्दी से जल्दी से चलो साथियों, है ना, क्या रहा है, क्या रहा है, come on come on come on come on. Nasreen, Prakash, Bhavya Goyal, test है कल sir 3 to 6 PM, कल कैसे होगा प्रैक्टिस session? सुबह सुबह 7 से 10 करेंगे ना, सुबह सुबह 7 से 10 करेंगे। जो तुम्हारा एग्जाम होने वाला है उसी से रिलेटेड मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, ठीक है। अच्छा कल, हाँ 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 हाँ, कल तो तुम्हारा पेपर है यार, तो ये प्रैक्टिस session कल नहीं होगा, डे आफ्टर टुमारो कर लेंगे, डे आफ्टर टुमारो कर लेंगे, क्या दिक्कत है, ठीक है। आज तो आपकी क्लास है, आज तो है Special class जिसमें हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की डीपीपीज डिस्कस करेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की डीपीपीज डिस्कस करेंगे। एवरीवन यस, 60 वोल्ट आ रहा है, बहुत बढ़िया, अमेजिंग, उम्दा प्रदर्शन, मतलब जिसको कहते हैं ना कि एकदम दिल को छू लिया तुम लोगों ने, है ना, दिल को छू लिया एकदम सीधे, हाँ दिल को छू लिया। 60 वोल्ट वाले जितने भी बच्चे हैं उन्होंने मतलब दिल को छू लिया, राइट, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक बात बता दूं तुम लोगों को, जब भी कोई तुम्हें पूछे ना कि तुम physics कहां पढ़ते हो, कौन तुम्हें physics पढ़ाता है, मेरा नाम मत लेना, खराब करोगे क्योंकि, हाँ राइट। अरे अकल के दुश्मनों, ठीक है, मुझे ऐसा कहना नहीं चाहिए था लेकिन तुमने मजबूर कर दिया। भैया इधर देखो, इलेक्ट्रिक फील्ड कहां है, राइट साइड, तो अगर वीए का पोटेंशियल 30 है तो वीबी का potential for sure less than 30 volt होगा। ये तो करेक्ट पता कंफर्म हो गया। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज करेगा, तो कम से कम सही आंसर ना कर सको तो कम से कम ब्लंडर तो मत मचाओ, गलत आंसर तो मत करो। 30 से ज्यादा हो ही कैसे सकता है।
आंसर क्या होगा? 30 से कम क्या हो सकता है? 20 हो सकता है, 5 हो सकता है, 10 हो सकता है, 0 हो सकता है, कुछ भी होगा, लेकिन होगा 30 से कम। अरे भाई लाला, अगर तुम्हें थोड़ी देर पहले समझाया था, ठीक है, तो कैसे समझाया था कि अगर v की हम बात करेंगे तो E डॉट डी आर ऐसे ही होता है ना, है ना, v की अगर बात करोगे तो E डॉट आर होता है। तुम अगर ये चेक कर भी रहे हो तो यहां पर 15 है, ठीक है, और अगर तुम यहां पर देखोगे मल्टीप्लाई बाय 2 करोगे तो कितना हो जाएगा, 30 वोल्ट आ जाएगा। अब मैं तुम्हें समझाता हूं इसका मीनिंग क्या है, है ना, ध्यान से सुनना। जो हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, तो आप ये समझिए कि अगर A से B तक जाने में तुम 2 मीटर चल रहे हो, यानी कि 1 मीटर में कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा, वोल्ट पर मीटर, यानी कि 1 मीटर चले तो कितना पोटेंशियल गिर जाएगा, 15 मिनट का, यानी कि यहां पर पोटेंशियल 15 वोल्ट है। फिर यहां से 1 मीटर आगे बढ़ोगे तो फिर 15 वोल्ट की कमी हो जाएगी। जब यहां 30 था और 15 दूना 30 कम हो जाएगा तो यहां पर पोटेंशियल 0 वोल्ट आ गया ना, डायरेक्ट। मतलब ये फॉर्मूला नहीं लगाया, अगर तुम फॉर्मूला लगाते so delta V is equal to क्या लिखते हैं, minus of E dot delta R, और इंटू में क्या लिखते हैं, cos of theta. Cos theta का वैल्यू 1 हो जाता। कॉस थीटा का वैल्यू क्या होता बच्चों, 1 होता। क्यों? क्योंकि ए से बी तक का जो एरो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में है। ए से बी तक का जो एरो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में है, तो तुम लिखोगे del V, V final minus V initial, V B minus तुमने क्या लिखा यहां पर, V A, final minus initial is equal to, तुम लिखोगे माइनस यहां पर क्या हो गया 15, ठीक है, इनटू में डेल्टा आर की जगह तुमने लिखा 2 और कॉस थीटा का वैल्यू हो गया 1। आंसर कितना आया सर, वीबी। यहां पर कितना आया माइनस थर्टी, इस तरफ भी कितना आया माइनस थर्टी, माइनस तीस माइनस तीस कैंसिल हुआ, सो वीबी का वैल्यू आ गया 0। जैसे चाहे देखो, जैसे चाहे देखो, दोनों ही तरीके से समझ में आ रहा है, सेम रिजल्ट निकल कर आ रहा है। क्लियर है कि नहीं एवरीवन? एवरीवन मजा आया? मजा आया? और क्या गलती करी वो समझ आया? अब सेम क्वेश्चन साइड में और लिखा हुआ है, सेम क्वेश्चन साइड में और लिखा हुआ है, लेकिन इस बार क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन है बच्चे वो है राइट साइड, और इस बार जो आपका डेल्टा आर है यानी कि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को जो जोड़ने वाला डिस्प्लेसमेंट है, इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को जो जोड़ने वाला डिस्प्लेसमेंट है वो 60 डिग्री एंगल पर है, यानी कि इस बार थीटा आपको 60 डिग्री दिया हुआ है। अब बताओ जरा आंसर, अब बताओ ऐसे काम करोगे कैसे चलेगा यार? हाँ जी कैसे चलेगा बताओ जरा, सारा मनोबल ही तोड़ दिए हो। है जी हाँ जी अवंतिका, अवंतिका दे दूंगा मैं, मैं बना रहा हूं, सारे सारे चैप्टर वाइज नोट्स बन रहे हैं, ठीक है। सो वैसे ये भी हैंड रिटन ही तो है, ठीक है। अब इधर आ जाओ जरा, अगर आप देखोगे यहां पर तो क्या लिखोगे sir, delta V is equals to minus of E dot delta R into में आप लिखते हो सर कॉस ऑफ थीटा।
डेल्टा वी को क्या लिखा सिखाया था, V final minus V initial, V B minus V A, E का वैल्यू 15 दिया हुआ है, डेल्टा आर का वैल्यू 2 है, कॉस थीटा की जगह इस बार कॉस 60 हो जाएगा। सॉल्व किया सर वीबी, वीए की जगह रख दिया सर 30, ये हो गया सर माइनस थर्टी और इंटू में हो गया बच्चों वन बाई टू, कैंसिल किया ये 15 हुआ, तो उस तरफ जाकर आंसर आ गया सर 15 वोल्ट। कितना आ गया बच्चों, 15 वोल्ट, यानी कि यहां पर वीबी का वैल्यू कितना आ रहा है, 15 वोल्ट आ रहा है। तो समझ आया आप लोगों को कि किस तरह से इस रिलेशन का इस्तेमाल होना है, किस तरह से चीजें यहां पर निकल कर आ रही हैं। कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या? ठीक है एवरीवन, इज दैट क्लियर? बच्चों प्यारे प्यारे हार्ट्स और थम्स अप ड्रॉ करके बताइए कि हाँ जी भैया यहां तक अभी सारी बातें क्लियर हो गई, ठीक है, ब्यूटीफुल से, राइट। और अगर समझ में आती जा रही है बात तो लाइक्स करते रहिएगा session को, ताकि मुझे जो है कॉन्फिडेंस मिलता रहे बच्चों, राइट। अमेजिंग, क्लियर हुआ सबको। अब एक चीज और करते हैं, एक सवाल और छोटा सा प्यारा सा इन्हीं वैल्यूज के साथ, लेकिन अब क्या करते हैं, तो इस बार क्वेश्चन में कुछ ऐसा किया, इस बार क्वेश्चन में कुछ ऐसा किया कि यहां पर हमने, हमने क्या किया बच्चों, ये कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ली, ठीक है, these are the electric field lines, ध्यान से सुनिएगा, these are the electric field lines. और ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं इसमें जो पॉइंट्स हमने लिया, पॉइंट्स जो हमने लिए थे दैट इज पॉइंट ए जिसका पोटेंशियल 30 वोल्ट था, और यहां से परपेंडिकुलरली हमने ले लिया पॉइंट बी जिसका पोटेंशियल तुम्हें निकालना है वीबी, राइट। इस बार जो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है वो कैसा है बच्चों, इस बार जो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है वो ऊपर की तरफ डायरेक्टेड है, यानी कि आप बोलेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड का जो वैल्यू है 15 वोल्ट पर मीटर, 15 वोल्ट पर मीटर, उससे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पॉइंट बी है। क्वेश्चन है आपसे वीबी का वैल्यू क्या होगा, come on everyone, what will be the value of VB, जल्दी बताइए, come on come on come on come on come on दोस्तों, राइट, फास्ट डू इट, जल्दी से करके बताइए what will be the answer. हाँ, कितना प्यारा सवाल है, है ना, मतलब बहुत कुछ सिखाएगा अभी ये, बहुत कुछ सिखाएगा, बहुत कुछ सीखने के लिए यहां पर हमने इसको लिया हुआ है कि what will be the answer अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड 15 वोल्ट पर मीटर है और यहां पर अगर आप देख रहे हो सो ए और बी इस तरह के पॉइंट्स दिए हुए हैं, ए पर पोटेंशियल 30 वोल्ट है और बी पर पोटेंशियल आपसे पूछा है, राइट, 30 वोल्ट, 30 वोल्ट, 30 वोल्ट, जीरो कह रहे हैं कुछ बच्चे, जीरो कह रहे कुछ बच्चे, कुछ बच्चे जीरो कह रहे हैं, zero change in potential zero होगा, है ना। देखना ध्यान से सुनना बच्चों, अब यहां पर आपको समझ में आएगा। पहली बात तो ये कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड वो है राइट साइड, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी राइट साइड है, और डिस्प्लेसमेंट जो है डेल्टा आर वो है आपका वर्टिकल अप साइड। और अगर हम देखें तो इन दोनों के बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री बन रहा है, और अगर थीटा 90 डिग्री हो जाता है बंधु तो कॉस थीटा का वैल्यू उस कंडीशन में जीरो हो जाता है। जहां पर थीटा 90 वहां पर कॉस थीटा जीरो।
देख लो आपके सामने, जहां पर थीटा 90 वहां पर कॉस थीटा जीरो हो जाएगा। तो अगर आप देखोगे तो delta V is equal to minus of क्या लिखते हैं, E dot delta R into में कॉस ऑफ थीटा। जब ये महाराज जीरो हो गए तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, यानी कि delta V is equal to zero. Delta V zero का मतलब है चेंज इन पोटेंशियल जीरो। बच्चों क्या बोलेंगे हम इसको, चेंज इन पोटेंशियल क्या हो गया, जीरो हो गया। चेंज इन पोटेंशियल जीरो होने का मतलब यह हुआ कि potential at point A is equal to potential at point B. Yes और no everyone? Potential at point B is equal to potential at point A. इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि इलेक्ट्रिक फील्ड से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जितने भी पॉइंट्स सिचुएटेड होंगे उस, उस, उस पर्टिकुलर लाइन पर या उस पर्टिकुलर प्लेन पर बच्चों, उस लाइन पर या उस प्लेन पर, प्लेन भी हो सकता है और वो एक सिंगल लाइन भी हो सकती है। यहां पोटेंशियल अगर 30 है, यहां भी 30 होगा, यहां भी 30 होगा, यहां भी 30 होगा, यहां भी 30 होगा। यानी कि अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अगर आपने इस तरह से बनाई, बच्चों सुनिएगा ध्यान से, और अगर, अगर यहां पर आपने ग्रीन कलर से बना लेते हैं, यहां पर अगर आपने ये एक लाइन ड्रॉ करी which is perpendicular to the electric field line, तो potential at point A, potential at point B, potential at point C, potential at point D, potential at point E, सारे के सारे पॉइंट्स पर पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा, है ना। ए पर, बी पर, सी पर, डी पर, ई पर आप क्या लिखेंगे sir, potential at A is equals to potential at B is equals to potential at C is equals to potential at D is equals to potential at E. All the points have the same potential, all the points have the same potential. Same potential बोल दो या फिर इसको बोल दो equal potential, everyone same potential बोलो या फिर आप इसी को बोल सकते हैं इक्वल पोटेंशियल। सेम पोटेंशियल बोलोगे या फिर क्या बोलोगे बच्चों, इक्वल पोटेंशियल बोलोगे। अब सुनिएगा एक बात और मजेदार है, ठीक है, सेम पोटेंशियल बोलो या फिर इक्वल पोटेंशियल बोलो। तो ये जो सरफेस है या फिर ये जो लाइन है, आप इसे क्या कहेंगे? देखो इक्वल का मतलब होता है इक्वी, इक्वल का मतलब होता है इक्वी, कौन पोटेंशियल है, कौन इक्वल है बच्चों, पोटेंशियल इक्वल है। और क्या है ये, सरफेस है। तो इस तरह का सरफेस जहां के हर एक पॉइंट पर, ऐसा सरफेस जिसके हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल इक्वल हो, उसको हम कहते हैं Equipotential Surfaces. क्या कहते हैं बच्चों हम उसे? Equipotential Surfaces कहते हैं। क्या ये बात समझ में आई सब लोगों को, एवरीवन?
मजा आया? मजा आया बच्चों? Equipotential Surface का बड़ा सिंपल सा डेफिनेशन, बड़ा प्यारा सा डेफिनेशन। अब इसे एक बात और बड़ी बेहतरीन है जिसे पढ़ते वक्त एनसीईआरटी रीड करो या बेहतरीन किताबें रीड करो, पढ़ते वक्त एक बात नजरअंदाज होती है एज अ लर्नर। क्या बात नजरअंदाज होती है जो अनुभव आपको सिखाएगा, वो बात यह है कि भाई Equipotential Surface तो समझ में आ गया, एक ऐसा सरफेस जिसके हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा। लेकिन एक मजेदार बात आप यहां पर यह नहीं समझ रहे हैं कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो पोटेंशियल में चेंज केवल अपनी डायरेक्शन में या अपनी डायरेक्शन से ऑपोजिट कर सकती है। इलेक्ट्रिक फील्ड से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड का कोई वजूद नहीं है पोटेंशियल को चेंज करने का। समझ में आ रही बात? देखो मैं ये कहना चाह रहा हूं बच्चों कि मान लेते हैं, मान लेते हैं कि अगर आपके पास एक इलेक्ट्रिक फील्ड EX है, so there is change in potential along x only, है ना। पोटेंशियल क्या करेगा सर? पोटेंशियल में चेंज, पोटेंशियल यहां पर क्या लिखेंगे बच्चों, में चेंज कहां पर, तो आप लिखेंगे सर अलोंग कहां पर, along x axis only, along x only, ठीक है। वाई में कोई चेंज नहीं होगा। इस EX की वजह से वाई में कोई पोटेंशियल चेंज नहीं होगा, इस EX की वजह से जेड में कोई पोटेंशियल में चेंज नहीं होगा, क्योंकि यहां पर y EX से परपेंडिकुलर होगा, z जो है वो भी इस EX से परपेंडिकुलर होगा। सो इलेक्ट्रिक फील्ड अपनी डायरेक्शन में या अपनी डायरेक्शन से ऑपोजिट डायरेक्शन में केवल पोटेंशियल को चेंज करती है, अदरवाइज उससे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में देयर इज नो चेंज। तो एक बात यहां से और निकल कर आती है, उसको भी जरा विचार कर लेते हैं, और वो बात यह है कि अगर आप यहां पर देख रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बच्चों क्या होंगी यहां पर, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्या होंगी, आर ऑलवेज कैसी होंगी बच्चों, are always perpendicular to equipotential surfaces, are always perpendicular to equipotential surfaces. ये एक बहुत बेहतरीन बात है, है ना, राइट। सो दो स्टेटमेंट कितने खूबसूरत है। पहला, electric field lines are always perpendicular to equipotential surfaces, और दूसरा, इलेक्ट्रिक फील्ड जिस डायरेक्शन में होती है पोटेंशियल केवल उसी डायरेक्शन में चेंज होता है या उससे ऑपोजिट डायरेक्शन में चेंज होता है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कभी कोई चेंजेस रिकॉर्ड नहीं होंगे। राइट, क्लियर है, यस और नो? आई बात समझ में? बहुत बढ़िया। अब एक चीज और समझते हैं, Equipotential Surfaces से रिलेटेड ही एक और कहानी समझते हैं, और वो समझते हैं क्वेश्चंस के जरिए, राइट। वो समझते हैं क्वेश्चंस के जरिए, है ना। एक मिनट का टाइम दीजिएगा बच्चों, एक मिनट का टाइम दीजिएगा, है ना। हाँ जी, एक मिनट का टाइम दीजिएगा। I am coming back, coming back.
यस, ठीक है। अब देखो जरा एक और बहुत प्यारा सा क्वेश्चन जो है, एक और बहुत प्यारा सा क्वेश्चन यहां पर हम करते हैं और उससे हम समझते हैं, इसकी अंडरस्टैंडिंग हम लेते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है, ठीक है एवरीवन। अभी एक चीज और समझ में आएगी कि अगर आप यहां पर एग्जांपल देखते हैं, मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि यहां पर एक सरफेस है, ठीक है, यहां पर एक दूसरा सरफेस है, यहां पर एक तीसरा सरफेस है, यहां पर एक चौथा सरफेस है, है ना, एक दो तीन चार ऐसे सरफेसेस हैं। और कहानी ये है कि यहां पर मान लीजिए जीरो सेंटीमीटर पर है, ये टेन सेंटीमीटर पर है, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर पर है, ये आपका थर्टी सेंटीमीटर पर है, यानी कि टेन टेन सेंटीमीटर की गैप पर है। इसके पास पोटेंशियल फोर्टी वोल्ट है, इसके पास पोटेंशियल थर्टी वोल्ट है, इसके पास पोटेंशियल ट्वेंटी वोल्ट है और इसके पास पोटेंशियल टेन वोल्ट है। आपसे कहा है ये Equipotential Surfaces का डायग्राम है, आप बताइए यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना होगा और इसकी डायरेक्शन क्या होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना होगा और इसकी डायरेक्शन क्या होगी। कम ऑन एवरीबॉडी, कर सकते हैं आप? Come on come on come on come on everyone, जल्दी से। Sujal, Mayur, Rahul, potential is depends upon electric field. Yes of course, electric field पर डिपेंड करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से पोटेंशियल वेरी तो करता ही है बच्चे, राइट। जल्दी से अनन्या, ठीक है, दर्श, वासफिया जैदी, वीरेंद्र। वीरेंद्र मैंने अभी नहीं करवाया है थर्मोडायनामिक्स, मतलब वन शॉट उसका करवा रखा है। अगर आपको अभी थर्मोडायनामिक्स करना है तो केटीजीओ और थर्मोडायनामिक्स दोनों का वन शॉट आप देख सकते हैं। सिलेबस पूरा कंप्लीट है, देखो सिलेबस पूरा कंप्लीट है, जो भी चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं Unacademy NEET पर मैंने सारे चैप्टर्स करवा रखे हैं, कुछ भी रिमेनिंग नहीं है, आप देख सकते हैं। बट वो प्रीवियस चैप्टर्स है, मंथन में मैंने अभी नहीं करवाया, मंथन अभी चल रहा है अपनी जगह, राइट। सो कितना आंसर आ रहा है? लेफ्ट साइड। देखो पहली बात ये देखो, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसकी डायरेक्शन, तीन चीजें यहां पर आपको बहुत बेहतरीन याद रखनी है। Equipotential Surfaces के चाहे जैसे सवाल आपके सामने आएंगे आप उन्हें बेहतर तरीके से कर पाएंगे। कैसे? तो एक चीज यहां पर देखिएगा जरा, है ना, तीन बातें। पहली बात आपको यह ध्यान रखनी है कि जो डीवी है is equals to minus of E dot D R होता है। एक तो ये रिलेशन हो गया, या फिर आप इसी को याद रखेंगे कि sir del V is equals to minus of E dot D R और यहां पर आप लिखेंगे कॉस ऑफ थीटा। एक रिश्ता ये न्यूमेरिकल वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो हैं बच्चों, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्या होती हैं सर? आर आर ऑलवेज जो है, electric field lines are always perpendicular to परपेंडिकुलर टू कहां होंगी, तो आप बोलेंगे sir perpendicular to equipotential surfaces. Perpendicular to कहां होंगी बच्चों, Equipotential Surfaces. ये दूसरी बात। और तीसरी बात आप यहां पर, खैर इन दो से ही आपका पूरा काम बन जाता है, इन दो से आपका पूरा काम बन जाता है। तो फिर आप यहां पर आ, अच्छा एक तीसरी बात और ध्यान रख लीजिएगा, परपेंडिकुलर तो होती है, और आप यहां पर तीसरी बात यह है कि जो पोटेंशियल है बच्चों, जो पोटेंशियल है वो क्या करेगा, पोटेंशियल ऑलवेज, पोटेंशियल ऑलवेज क्या करेगा बच्चों, डिक्रीजेस अलोंग इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, along electric field. Electric field के डायरेक्शन में पोटेंशियल हमेशा क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो भाई आए हम चर्चा करने शुरू करी और चर्चा करना शुरू किया, हमको पता लगा कि अगर पोटेंशियल जो है इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में डिक्रीज करेगा, मेरे पास दो एरोज यहां पर बनकर आते हैं, एक ये येलो कलर का एरो बनाया मैंने और एक मैंने बनाया ग्रीन कलर का एरो, दोनों परपेंडिकुलर है, दोनों परपेंडिकुलर है। अब तुम मुझे बताओ कि कौन सा एरो सही होगा, येलो वाला सही है या ग्रीन वाला सही है? कम ऑन एवरीबॉडी, एवरीबॉडी, ठीक है, समझ में आ रही है बात? दो एरोज मेरे पास हैं, एक येलो वाला एरो है जिसका एरो डायरेक्टेड है राइट साइड, एक ग्रीन वाला एरो है जो डायरेक्टेड है लेफ्ट साइड, दोनों ही परपेंडिकुलर है। Equipotential Surfaces से दोनों ही परपेंडिकुलर हैं, बट तुम ये बता दो कि यहां पर होगा क्या। हाँ जी जल्दी से, which one is the correct? Sir D R की जगह डीवी आएगा। अरे ये डी आर डीवी ही है, मैंने थोड़ा सा जो है लिखने में वो वी जो है आर की तरह बन गया, नथिंग एल्स, वो वी ही है। येलो वाला, यस सर, ग्रीन वाला एरो गलत हो गया, ग्रीन वाला एरो गलत हो गया, येलो वाला एरो परमिसिबल, येलो वाला एरो परमिट होगा, ये सही होगा क्योंकि पोटेंशियल जिस डायरेक्शन में डिक्रीज कर रहा है वही डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड का होगा। ये पहली बात समझ में आ गई। देखो परपेंडिकुलर क्यों बनाया, क्योंकि ये वाला पॉइंट सेटिस्फाई करना था। येलो वाला क्यों चूज किया, क्योंकि पॉइंट थ्री सेटिस्फाई करना था। अब मैग्नीट्यूड निकालना है तो पॉइंट नंबर वन को यूज करके मैग्नीट्यूड निकाल दो। कैसे निकालोगे, कोई भी दो Equipotential Surface पकड़ लो, कोई भी दो, ये वाला ले लो दोनों, या फिर ये दोनों ले लो, या फिर ये और ये ले लो, कोई भी दो ले लो, राइट, ठीक है। सो फंडा यहां पर क्या हो रहा है, अगर मैंने 20 30 वाले सरफेसेस लिए, देखो तुम चल के कहां जाओगे, you have to always walk along electric field. बात को ध्यान से सुनना, you have to always walk along the electric field. तो जो पहले पड़ेगा वो तुम्हारा इनिशियल हुआ और जो बाद में पड़ेगा वो तुम्हारा फाइनल हुआ। कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं इनिशियल फाइनल लिखने में, ठीक है। तो कैसे लिखोगे सर, फाइनल यानी कि तुम लिखोगे 20 वोल्ट माइनस इनिशियल यानी कि 30 volt is equal to minus E तुम्हें निकालना है। दोनों के बीच में जो सेपरेशन है, दोनों के बीच में जो सेपरेशन है, यस।
दोनों के बीच में जो सेपरेशन है उसे कैसे लिखोगे सर? तो separation will be 10 divided by हो जाएगा 100, ठीक है, और यहां पर आएगा cos of theta. Cos of theta का वैल्यू देखो 1 हो जाएगा, कॉस ऑफ थीटा का वैल्यू 1 होगा, ध्यान से सुनना, कॉस ऑफ थीटा का वैल्यू 1 होगा। कैसे? क्योंकि दोस्त यहां पर पॉइंट नंबर 1 है यानी कि इनिशियल है, यहां पर आपका फाइनल पॉइंट है, तो आपका डेल्टा आर देखो इस तरफ डायरेक्टेड है, ये सेपरेशन ऐसी है ना, this separation is like this, तो ये वाला सेपरेशन और ये इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों सेम डायरेक्शन में है, यानी कि थीटा 0 और जहां थीटा 0 वहां कॉस थीटा 1 हो गया, तो आंसर आपके सामने है, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, तो ये हो गया 10 और इधर ये 10 से 10 खत्म होगा, तो कुल मिलाकर आ गया E is equal to 100। क्या आ जाएगा बच्चों? Volt per metre is the correct answer, 100 volt per metre is the correct answer. आया सब लोगों का, एवरीवन आंसर आया कि नहीं? अभी एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा कि sir why yellow is right, क्या कहा था? इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में अगर तुम चल के जाओगे, if you run in the direction of electric field, तो पोटेंशियल डिक्रीज करना चाहिए। अगर आप ऐसे चलोगे ग्रीन एरो की डायरेक्शन में तो पोटेंशियल बढ़ रहा है। 10 के बाद 20 हो गया, 20 के बाद 30 हो गया, 30 के बाद 40 हो गया। जबकि आपको क्या कहा? आपको यह कहा गया है कि जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में चलते हैं तो पोटेंशियल डिक्रीज करना चाहिए। इसीलिए तो 3 पॉइंट मैंने लिख दिए, इसीलिए तो 3 पॉइंट साइड में लिखे हुए हैं। कम ऑन एवरीवन, आ गया सब लोगों को? फटाफट से एक बार थम्स अप करो जल्दी से, एक बार थम्स अप करके बताओ कि हाँ जी सर सारी चीजें खूबसूरत तरीके से समझ में आ गई, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई परेशानी नहीं है। Right, is that clear? Very good, perfect perfect. अब देखो और बात करते हैं, सवाल की थोड़ी सी बात करते हैं, यहां पर कुछ करते हैं चेंजेस। अब एक एचसीवी का सवाल है जो मेरा फेवरेट है बच्चों, और उसको मैं यहां पर थोड़ा सा आपको करवाने जा रहा हूं, देखिएगा जरा। डेल्टा आर और इलेक्ट्रिक फील्ड में डायरेक्शन, डेल्टा आर और इलेक्ट्रिक फील्ड में डायरेक्शन हमेशा किस तरह का दिया जाए, है ना। तो देखो जरूरी नहीं है कि वो डायरेक्शन ऑलवेज जो है यहां पर थीटा जीरो दे, थीटा का वैल्यू कुछ भी हो सकता है। अब वो थीटा डिसाइड कैसे होगा, वो थीटा डिसाइड कैसे होगा, बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ये। तो इधर आए हम, राइट, यहां पर मेरे पास क्या है, मैंने यहां पर दो सवाल बनाते हैं, हम यहां पर भी दो सवाल बनाते हैं और दोनों से आपको सीखने को मिलेगा बच्चों, दोनों से आपको सीखने को मिलेगा, राइट। इधर देखिएगा जरा, ये है आपके पास इस तरह की सिचुएशन, इस तरह की सिचुएशन, राइट, है ना। अब यहां पर मैंने कुछ सरफेसेस बनाए, ठीक है, this surface number 1, surface number 2, surface number 3, surface number 4 and so on, है ना, ठीक है। चलिए यहाँ पर 0 सेंटीमीटर है, यहाँ पर 10 सेंटीमीटर है, लिख देते हैं, यहाँ पर 10 सेंटीमीटर है, यहाँ पर जो है लिख देते हैं इसको, ये वाला जो है this is your 20 centimetre, right, and this is your 30 centimetre, this is your 40 centimetre. ऐसे अलग-अलग यहाँ पर जो है पॉइंट्स पर ये क्रॉस कर रहे हैं। These are the equipotential surfaces, these are the equipotential surfaces. इस बार मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर मैंने लिया 40 वोल्ट, यहां पर मैंने लिया 30 वोल्ट, यहां पर मैंने लिया 20 वोल्ट और यहां पर मैंने लिया 10 वोल्ट, ठीक है। एक सवाल ये है और एक सवाल हम यहां पर आते हैं बच्चों सेम टू सेम, लेकिन क्या चेंज करूंगा उसको देखिएगा जरा, उतने से में भी बहुत कुछ बदल जाएगा। पहला सरफेस है, दूसरा सरफेस है, तीसरा, तीन बहुत है, तीन ही बना लेते हैं। जीरो है यहां पर, यहां पर है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, यहां पर है 20 सेंटीमीटर, यहां पर है 30 सेंटीमीटर, और चेंजेस ये किए कि यहां पर है 40 वोल्ट, यहां पर है 30 वोल्ट, यहां पर है 20 वोल्ट, ठीक है। मतलब इस डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है, यहां पर इस डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है। दोनों ही केसेस में आपको पूछा है, बताइए इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या होगा, बताइए इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या होगा। टू केसेस यू हैव, दोनों ही केस में इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना है। Come on everybody, do it fast. Delta की कहानी क्या है? डेल्टा की कहानी बड़ी सिंपल है। दो Equipotential Surfaces के बीच में जो सेपरेशन है उसे आप डेल्टा आर कहते हैं, दैट्स इट। वही सिखाने के लिए ये दो क्वेश्चंस है। आई नो दैट कि आपको डेल्टा आर कंफ्यूज करेगा, आपको थीटा की वैल्यू कौन सी प्रिडिक्ट करनी है, आपको थीटा कौन सा वाला सेलेक्ट करना है, वो दिक्कत देगा। और उन्हीं सारी एस्पेक्ट्स को समझने के लिए और समझाने के लिए I have this two questions. Come on everybody, ठीक है। हाँ जी, एंगल, एंगल अभी अभी देखो, अरे भैया थीटा नहीं दिया, थीटा नहीं दिया, अच्छा हाँ सॉरी थीटा नहीं दिया, ये वाला एंगल आपको दिया हुआ है, 30 डिग्री ले लेते हैं, हम्म, ये वाला एंगल आपको दिया 30 डिग्री, 30 डिग्री, ये वाला एंगल आपको दिया 30 डिग्री, राइट, ले लिया चलो एंगल। अभी ध्यान से सुनना, अब सवाल को करते हैं, करें सवाल को। एक चीज बताइए, यहां पर भी, यहां पर भी अगर आप देखें, दो एरो बनाता हूं मैं, दो एरो हमेशा की तरह, एक येलो वाला एक ग्रीन वाला। चलो मैंने यहां पर एक एरो बनाया, ये है ना, ये सारे के सारे सरफेसेस कैसे हैं, ये सारे के सारे सरफेसेस इक्विपोटेंशियल हैं, है ना। पहली बात याद रखो, ये सारे के सारे सरफेसेस अगर इक्विपोटेंशियल है तो यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा वो इससे परपेंडिकुलर होगा, ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। पहला एरो मैंने बनाया ये येलो कलर का, ठीक है, एक ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और एक एरो मैं यहां पर बनाना चाहता हूं ग्रीन कलर का, ग्रीन कलर का बच्चों, ठीक है, ये भी मैंने बनाया परपेंडिकुलर, और ये ग्रीन कलर का एरो कौन सा है, ग्रीन कलर का एरो विजिबल है, दिख रहा है नहीं दिख रहा है बच्चों एवरीवन? अब तुम मुझे बताओ, तुम मुझे बताओ कौन सा सही होगा। Come on everyone, which one is correct? Green colour का सही होगा या यहां पर येलो कलर का सही होगा? अब बताओ जरा, एकदम विजुअलाइज होगा, फील होगा, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। मतलब एकदम जल्दी जल्दी में आगे बढ़ने का कोई औचित्य नहीं है, कोई फायदा नहीं है, ठीक है। कम ऑन, कम ऑन, जल्दी से। हाँ जी, येलो वाला सही होगा, ग्रीन वाला सही होगा। ग्रीन वाला ऊपर की तरफ डायरेक्टेड है, येलो वाला नीचे की तरफ डायरेक्टेड है। अब यहां पर जवाब आना शुरू हुआ येलो कलर। अब जितने बच्चे, अगर तुम्हारे दिमाग में कहीं थोड़ा बहुत भी ये डाउट है कि हम तो जवाब दे ही नहीं पाए, येलो बच्चे कैसे बता रहे हैं, तो वो ये देख रहे हैं कि इस वाले इक्विपोटेंशियल का सरफेस, इस वाले सरफेस का पोटेंशियल कितना है 40, इस वाले का कितना है 30, इस वाले का कितना है 20, इस वाले का कितना है 10। क्या था थर्ड पॉइंट, क्या सिखाया था? थर्ड पॉइंट सिखाया था in the direction of electric field potential decrease करेगा। तुम ग्रीन एरो के अलोंग अगर चलकर जाओगे, अपनी उंगली को ऐसे ग्रीन एरो की तरफ तुम चलाओगे, पहला सरफेस तुम क्रॉस करोगे 10 का, अगला तुम क्रॉस करोगे 20 का, अगला तुम क्रॉस करोगे 30 का, अगला तुम करोगे क्रॉस 40 का। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में पोटेंशियल बढ़ रहा है, वो तो संभव ही नहीं है, तो ग्रीन कैंसिल हो गया। कौन सेलेक्ट हुआ? सेलेक्ट हुआ येलो कलर का एरो। क्यों? क्योंकि अगर आप येलो कलर की डायरेक्शन में अपनी फिंगर घुमाओगे तो तुम 40 से 30 पर आओगे, 30 से 20 पर आओगे, 20 से 10 पर आओगे, यानी कि ये बात सही बता रहा है। डायरेक्शन तो ये होगी। अब एक चीज और समझते हैं, डायरेक्शन तो क्लियर हो गई। अब डायरेक्शन क्लियर होने के साथ साथ कोई भी दो पॉइंट ले लो, कोई भी दो पॉइंट ले लो, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपने मान लीजिए ये वाला लिया इनिशियल सरफेस और ये वाला लिया फाइनल सरफेस, किसके बीच में? 30 और 20 के बीच में। ये वाला पॉइंट तुम्हारा इनिशियल है और ये वाला पॉइंट तुम्हारा फाइनल है, तो ये डेल्टा आर होगा, ये डेल्टा आर होगा साथियों, इस बार ये डेल्टा आर है, ये वाला 10 सेंटीमीटर। तो अगर ये कैसा है, ये 30 है, तो ये वाला एंगल कितना हुआ बच्चों, 60 हुआ। हुआ कि नहीं हुआ एवरीवन? मैं थोड़ा जूम करके दिखा दूं अगर आप चाहें तो, वो भी हम कर सकते हैं, कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, हो जाए यार।
हो गया। देखो जरा यहां पर, ठीक है, ये इनिशियल है और ये सरफेस फाइनल है। इनिशियल से फाइनल की तरफ ये एरो ऐसे जा रहा है, है ना, इनिशियल से फाइनल की तरफ एरो ऐसे गया ना, इनिशियल से फाइनल की तरफ हमेशा ऐसे बना लो। तो ये डेल्टा आर कितना है, 10 है, और ये वाला एंगल कितना है, 60 डिग्री है। इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है ये वाला, तो इस एरो और इस एरो के बीच में एंगल 60 डिग्री हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? हुआ ना 60 डिग्री, राइट। तो सॉल्यूशन करते वक्त क्या आंसर करोगे? सॉल्यूशन करते वक्त आंसर करोगे ऐसा, delta V is equal to minus of E delta R into में लिखोगे cos of theta. Delta V की जगह लिखोगे फाइनल माइनस इनिशियल, फाइनल है 20, इनिशियल है 30, ई का वैल्यू कैलकुलेट करना है, डेल्टा आर का वैल्यू हो जाएगा 10 डिवाइडेड बाय 100। दो Equipotential Surfaces के बीच की दूरी बच्चों, है ना, 10 डिवाइडेड बाय 100, और कॉस ऑफ थीटा कितना हो गया, कॉस ऑफ 60 डिग्री। अब तुम क्या करोगे, तो यहां पर देखो ये माइनस टेन और ये 10 आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बनेगा वन बाई टू, तो ई का वैल्यू आ गया 200। कितना आ गया बच्चों, 200 वोल्ट पर मीटर। और एंगल कहां पर है, एंगल है एट 60 degree, at 60 degree from X axis बच्चों, ठीक है। कहां पर होगा, तो आप बोलेंगे sir at 60 degree with X axis. X axis के साथ कितना एंगल बना रही है वो इलेक्ट्रिक फील्ड, 60 डिग्री का एंगल बना रही है। अब समझ में आया कि नहीं? I need some thumbs ups, beautiful hearts, फटाफट से चैट सेक्शन में, so that I can understand कि हाँ जी भैया ये तो समझ में आ गया, हाँ जी भैया ये तो समझ आ गया। क्लियर है कि नहीं, है ना? यस यस। अरे सनाया, कैसे बच्चे एक एक चीज को इतने इतने डिटेल में जाकर एक्सप्लेन किया है, कैसे बाउंस कर सकता है? हाँ जी, हाँ जी, एवरीवन राइट, अब क्लियर है? परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्यों नहीं? ये एक अच्छा सवाल है, एक बच्चे ने पूछा है why we are not taking perpendicular distance. Okay come on, tell me one thing. जो 10 सेंटीमीटर आपको दिया है वो यहां से यहां तक का 10 सेंटीमीटर गिवन है, ये वाला 10 सेंटीमीटर गिवन है, आपको ये वाली सेपरेशन दी ही नहीं है, आपको पता नहीं है, तो या तो आप बना लीजिए। मैं फिर से बता देता हूं बच्चों, है ना, इस तरह की मतलब अगर भ्रांति आपके दिमाग में आ रही है, देखो एक बात समझो कि ये है आपका, थोड़ा सा बड़े एरो बना लेते हैं, ये है आपका 10 सेंटीमीटर, ठीक है, यहां पर पोटेंशियल है आपका कितना, यहां पर आपका पोटेंशियल है 30 वोल्ट, ठीक है, यहां पर इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना है आपका 20 वोल्ट, ठीक। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इससे 60 डिग्री एंगल पर इस तरफ डायरेक्टेड है, this is the direction of electric field, और ये वाला एंगल आपका कितना हो गया 60 डिग्री। अब तुम्हें दूरी ये वाली गिवन है जो 10 सेंटीमीटर है ना, यहां से यहां तक की दूरी गिवन है, अगर तुम परपेंडिकुलर सेपरेशन यानी कि दो Equipotential Surfaces के बीच की अगर तुम परपेंडिकुलर सेपरेशन चाहते हो तो उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, ये जो 10 सेंटीमीटर है इसका कंपोनेंट लेना पड़ेगा। तो ले लो तुम 10 सेंटीमीटर का कंपोनेंट ले लो, कौन सी बड़ी बात है, क्या नुकसान है, कोई नुकसान नहीं है। ये कंपोनेंट कितना होगा, 10 कॉस 60 होगा, और 10 कॉस 60 मतलब कितना हो जाएगा, 5 सेंटीमीटर होगा। चलो वो करके दिखा देता हूं मैं, वो करके दिखा देता हूं। तो अब ये वाला डेल्टा आर क्या हो गया, अब ये डेल्टा आर क्या हो गया, ये डेल्टा आर हो गया अलोंग द इलेक्ट्रिक फील्ड। तो तुम क्या लिखोगे, तुम लिखोगे delta V is equal to minus of E, और आप यहां पर केवल डेल्टा आर लिखोगे, यहां कॉस थीटा की जरूरत नहीं रही। तो ये हो जाएगा बच्चों माइनस ऑफ ई तुम्हें एज इट इज निकालना है, डेल्टा आर की जगह तुम रखोगे 5 डिवाइडेड बाय 100, यहां पर तुम लिख दोगे minus ten, minus minus plus हुआ, 5 दूनी 10 होगा, तब भी ई का वैल्यू 200 आया। दोस्तों कुल मिलाकर कान चाहे जैसे पकड़ना हो पकड़ ले, कान चाहे जैसे पकड़ना हो पकड़ ले, आंसर हमेशा सेम आएगा। There will not be any changes at all, there won't be any changes बच्चों, राइट। एकदम सिंपल सा एस्पेक्ट है, एकदम सिंपल सा फंडा है जो आपको सामने दिखाई दे रहा है। क्लियर सब लोगों को? किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है, किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? अब समझ आया? अब समझ आ गया, बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। सर इस वाले सवाल में आपका क्या कहना है ना, तो चीजें तो सेम ही है, ये 10 सेंटीमीटर है, ये 20 सेंटीमीटर है, ये 30 सेंटीमीटर है, ठीक है। कितना सेंटीमीटर है, 30 सेंटीमीटर। यहां पर 40 वोल्ट है, यहां पर 30 वोल्ट है, यहां पर 20 वोल्ट है, ठीक है, 40, 30 और 20 वोल्ट, ठीक है। अब एक चीज और बड़े ध्यान से सुनना, कहानी ये हो रही है बच्चों, यहां पर भी मैं दो एरो बनाऊंगा, एक बनाऊंगा येलो कलर का एरो हमेशा की तरह, हमेशा की तरह एक बनाया येलो कलर का एरो और एक बनाऊंगा मैं ग्रीन कलर का एरो, ठीक है। और तुम लोग मुझे इजाजत दोगे कि कौन सा वाला सही है और कौन सा वाला गलत है। एवरीबॉडी यस और नो। देखो आपके सामने एक ग्रीन बना दिया, एक येलो बना दिया, देखो एक ग्रीन बनाया, एक येलो बनाया। अब तुम जवाब दो जल्दी से, अब जवाब दो, है ना, ई ऊपर होगा, कौन सा सही होगा, येलो वाला या ग्रीन वाला? जल्दी से आंसर करो। आ गया समझ में सब लोगों को? अब तो कंफ्यूजन नहीं है किसी को, अब कोई बच्चा ये नहीं कहना चाहिए, ठीक है एवरीवन। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो इस बार बच्चों ने जवाब दिया कि सर इस बार भी येलो सही होगा और ग्रीन जो है वो गलत होगा। लेकिन अब एक मजेदार बात है, अगर तुम ऐसे चलकर जा रहे हो, अगर तुम ऐसे चलकर जा रहे हो तो पहले तुम्हारे रास्ते में कौन आएगा? पहले तुम्हारे रास्ते में 30 आएगा, बाद में तुम्हारे रास्ते पर 20 आएगा, यानी कि आपका जो डायरेक्शन है वो ये वाला हो जाएगा। अरे डायरेक्शन क्या हो जाएगा, ये वाला। एवरीबॉडी यस और नो? डायरेक्शन ये वाला हो गया ना डेल्टा आर का, यहां से इधर, समझ रहे हो?
इनिशियल से फाइनल की तरफ, हमेशा ऐसे ही सिखाया मैंने आपको, इनिशियल से फाइनल की तरफ। अब अगर ये वाला एंगल 30 है, ये 90 है, तो ये वाला एंगल 60 होगा बच्चों, है ना। सुनो ध्यान से जरा, तो मैं यहां पर बना देता हूं सीन, आपको ऐसा मिलेगा कि सर ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और इस तरफ आपका ये डेल्टा आर है। Everyone, everyone please have a look, यहां पर देखो जरा, है ना, ये आपका क्या होगा सर, ये 10 सेंटीमीटर है और ये आपका डेल्टा आर है, और इन दोनों के बीच में एंगल अभी भी 60 डिग्री है। तो कहानी बड़ी सिंपल है, कहानी बड़ी सिंपल है सर। यहां पर पोटेंशियल 30 वोल्ट है सर, जब मैं यहां पर पहुंचा तो पोटेंशियल 20 वोल्ट है, यानी कि सॉल्व जब करूंगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस बार भी मैग्नीट्यूड तो उसका 200 वोल्ट पर मीटर ही आएगा, क्योंकि बाकी सारी चीजें सेम है, राइट एवरीवन, है ना बच्चों। Ayesha, Anushya, right, Mahadev, Nikhil Raj, everyone, Ankit, Sanaya, सब लोगों को क्लियर है। 200 वोल्ट डिवाइडेड 200 वोल्ट पर मीटर, मैग्नीट्यूड तो क्लियर है सर, डायरेक्शन का क्या चक्कर है इस बार, डायरेक्शन का क्या चक्कर है इस बार, ये कैसे डिफाइन करेंगे? अरे तुम्हें सीधे समझ में आ रही है, अगर ये तुम्हारा 30 है तो ये भी तुम्हारा 30 होगा, दिस इज योर 30 डिग्री, और ये वाला एंगल तो 90 डिग्री है, यानी कि कहां पर हो जाएगा at 120 degree with X axis. X axis के साथ कितने एंगल पर होगा, तो तुम बोलोगे सर वो होगा 120 डिग्री पर, है ना, 120 डिग्री पर। ये वाला टोटल एंगल अगर आप देखोगे, ये वाला टोटल एंगल अगर आप देखोगे तो, तो 120 डिग्री हुआ ना एक्स एक्सिस के साथ। यस, खत्म सवाल, खत्म सवाल। तो भैया Equipotential Surfaces इतने ही आसान होते हैं, ठीक है, Equipotential Surfaces जो हैं वो इतने ही आसान होते हैं, कोई बड़ी यहां पर जो है बात नहीं होती, ठीक है, क्लियर है एवरीबॉडी, ये समझ में आया? अच्छा चलो एक और चीज करते हैं। अब थोड़ी देर पहले हमने एक रिलेशन पढ़ा था, थोड़ी देर पहले हमने क्या पढ़ा था बच्चों, एक रिश्ता पढ़ा था, एक रिलेशन पढ़ा था, और उसके बारे में हम थोड़ी सी चर्चा करते हैं। क्या रिलेशन था? रिलेशन था कुछ ये वाला, रिलेशन था कुछ ये वाला कि electric field E is equals to minus of del V divided by del R होता है। यस और no? Electric field E is equals to क्या होता है बच्चों, minus of del V by del R होता है। अब एक बात को बड़े ध्यान से सुनिएगा, बड़े ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। कुछ बहुत विचित्र सवाल आते हैं इस रिश्ते पर बेस्ड, ठीक है, क्या क्या होते हैं तो सुनिए। सवाल कुछ यूं हो जाता है कि यहां पर अगर हम डेल आर की बात करें ये है क्या, ठीक है, तो बच्चों ये जो ई है ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, this electric field is a vector quantity. Vector quantity यानी कि ये क्या करेगा, ये बताएगा कि मैं एक्स में भी हो सकता हूं, मैं वाई में भी हो सकता हूं और मैं जेड में भी हो सकता हूं। मेरी जो वैल्यू है वो EX में भी संभव है, वो EY यानी कि वाई में भी संभव है, और वो EZ यानी कि जेड में भी संभव है।
तो दोस्तों ये जो E is equals to del V by del R लिखा है, इसमें अगर तुम्हें ई एक्स को डिफाइन करना है तो वो होगा minus of del V by del X। क्या लिखोगे? Minus of del V by del X। अच्छा ऐसा क्यों? Del V by del X लिखा, और जब आप del V by del X लिखोगे सो आप y और z को कांस्टेंट कंसीडर करोगे। क्या कंसीडर करोगे? Y और z को कांस्टेंट। अब एक मेरी बात को ध्यान से सुनना, जो मैं पहले बता चुका हूं, पहले पढ़ा चुका हूं। जब E X is equal to minus of del V by del X तुमने लिखा तो तुम y और z को कांस्टेंट क्यों लोगे? अगर v, मान लो किसी ने आपसे ये कहा कि v is equal to six x y z minus two x square plus three y z square, है ना, एंड, uh, let's say, uh, मतलब यहां पर एक और चीज, एक और टर्म लेंगे तो फिर बड़ा हो जाएगा। ये आपको किसी, uh, पोटेंशियल का रिलेशन दिया हुआ है और आपसे पता लगाने के लिए कहा है electric field at comma one comma one यहां पर क्या होगा, electric field at point one comma one comma one क्या होगा। एक क्वेश्चन आता है ऐसा, पोटेंशियल आपको एक्स वाई जेड के रिलेशन में दिया हुआ है और इलेक्ट्रिक फील्ड आपको किसी पॉइंट पर पूछा है, ठीक है, राइट एवरीवन, क्लियर है, राइट है ना, इतना क्लियर है बच्चे, है ना, क्लियर, बहुत बढ़िया। अब एक बात बताओ, तो मैं क्या बोल रहा हूं कि जब तुम इसको डिफरेंशिएट करोगे, जब तुम इसको डिफरेंशिएट करोगे तो बच्चा बोलता है कि सर अगर v ऐसा होता 100 divided by 100 divided by x square, तो इसको x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना आसान होता। अगर v as a function of केवल y होता तो उसको डिफरेंशिएट करना आसान होता। V as a function of केवल z होता उसको डिफरेंशिएट करना आसान होता। सर यहां तो x y z सब एक साथ आ गए, तो फिर कैसे करेंगे? तो जब तुम x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे y और z कांस्टेंट होगा। जब तुम y के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे, सुनना, जब तुम E y कैलकुलेट करोगे तो तुम लिखोगे minus of del v divided by del y, और उस कंडीशन में आपका x एंड z क्या होगा, कांस्टेंट होगा। और जब तुम कैलकुलेट करोगे, जब तुम कैलकुलेट करोगे E z को, वो होगा आपका minus of del v divided by del z, और उस कंडीशन में तुम्हारा x और y कांस्टेंट होगा। लेकिन ऐसा क्यों, इसके पीछे की कहानी मैं आपको पहले बता चुका हूं, फिर रिपीट कर देता हूं। इलेक्ट्रिक फील्ड जो EX है वो केवल x वाले पोटेंशियल को प्रभावित कर सकती है, y और z वाला पोटेंशियल अनअफेक्टेड रहेगा। अरे तुम्हें क्या बोला था, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है x डायरेक्शन में, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है x डायरेक्शन में, तो उसकी वजह से केवल x डायरेक्शन का पोटेंशियल अफेक्टेड होगा, y का और z का जो उस फील्ड से परपेंडिकुलर है वो क्यों अफेक्ट होगा, उसी को तो हमने इक्विपोटेंशियल नाम दिया था। इसलिए, इसलिए जब तुम EX कैलकुलेट करते हो और डिफरेंशिएट करते हो विद रेस्पेक्ट टू x, तो y और z कांस्टेंट हो जाते हैं। आई बात समझ में एवरीवन? ये कारण तुम्हें पहले नहीं पता था ना, ये कारण तुम्हें आज पता चला। यस, तो इसके लिए हार्ट्स फ्लोट होने चाहिए कि नहीं, राइट बच्चों, है ना एवरीवन? क्या कहा मैंने कि जब तुम EX कैलकुलेट कर रहे हो dV divided by dx, why this is so? क्योंकि y और z को तुम्हें कांस्टेंट लेना है, और कांस्टेंट क्यों लेना है? क्योंकि x डायरेक्शन का इलेक्ट्रिक फील्ड केवल x को अफेक्ट करेगा, y और z के पोटेंशियल का कोई लेना देना नहीं होता है, राइट? क्लियर है? Yes, because y and z direction are perpendicular to this electric field. ठीक है, चलो सवाल करते हैं। ये सवाल बना लेते हैं सर, इसी को हम सवाल बना लेते हैं। जो अभी हमने थोड़ी इतनी थ्योरेटिकल बात करी तो इसी को हम प्रैक्टिकलिटी में कन्वर्ट कर लेते हैं। चलिए आ जाइए जरा। अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला, मैंने क्या कहा, किसी भी स्पेस में किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड तीन चीजें एक साथ कंटेन करती है, ई एक्स भी, ई वाई भी और ई जेड भी। हो सकता है इनमें से कोई जीरो हो जाए, हमें क्या फर्क पड़ता है, लेकिन ऐसा होता है। तो अगर मैं यहां पर ई एक्स कैलकुलेट करूं तो मैं क्या लिखूंगा, minus of del V divided by del x. Very good. चलो minus of d divided by d x, ये डिफरेंशियल ऑपरेटर आपने बाहर रखा और v की जगह ये स्टेटमेंट उठा के रख दो, सिक्स एक्स वाई जेड माइनस हो जाएगा two x square and plus हो जाएगा थ्री वाई जेड स्क्वायर। ठीक, सुनिएगा ध्यान से। अब जब आप इसे डिफरेंशिएट कर रहे हैं x के रेस्पेक्ट में, तो x का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, y और z कांस्टेंट है, जैसे सिक्स कांस्टेंट है वैसे y और z भी कांस्टेंट है, बाहर निकालो बड़े प्यार से, ठीक है, तो ये तो बाहर आ गया, तो माइनस हो जाएगा सिक्स वाई जेड बाहर आ गया, x का डिफरेंशिएशन वन हो गया, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये माइनस अंदर जाके प्लस कर देगा, तो टू एक्स स्क्वायर का हो जाएगा सर आपका फोर एक्स, और ये वाला तो क्या है, कांस्टेंट है भाई, थ्री भी कांस्टेंट, वाई भी कांस्टेंट, जेड भी कांस्टेंट, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, राइट। तो ये ई एक्स आया। ई एक्स का वैल्यू अगर तुम देखोगे वन कॉमा वन कॉमा वन, यानी कि x one y one z one, one comma one comma one का मतलब है एक्स का वैल्यू कितना बच्चों, एक्स का वैल्यू वन, वाई का वैल्यू वन, जेड का वैल्यू भी वन। तो तुम यहां पर अगर ई एक्स की बात करोगे at one comma one comma one, so that coming out to be minus six into में वन इंटू में वन इंटू में वन और प्लस हो जाएगा फोर इंटू में वन। तो आंसर आया बच्चों माइनस का टू वोल्ट पर मीटर। किस डायरेक्शन में है ये, आई कैप में। ई एक्स है ना बच्चों, ई एक्स है तो माइनस आई कैप में होगा। आई बात समझ में, क्लियर है कि नहीं? देखो ऐसे सवाल जब परीक्षा में होंगे तो फिर तुम किसी का सर मुंह नहीं देख सकते, ठीक है। हालांकि इजी पूछेंगे, इतने वैसे नहीं, बट मैंने एक सवाल कराना है और एक सवाल बड़े मचा के, ठीक है बच्चों, एक सवाल कराना है और वो भी बड़ा मचा के कराना है, ठीक। क्लियर है सब लोगों को, आई बात समझ में? बहुत बढ़िया, माइनस टू आ गया। अब हम बात करते हैं सर किसकी, अब हम बात करते हैं यहां पर ई वाई की, है ना, सुनिएगा। अब हम बात करते हैं ई वाई की। जब तुम ई वाई की बात करने जाओगे, डायरेक्ट करूंगा बच्चों अब मैं, अब जब तुम ई वाई की बात करने जाओगे तो क्या लिखोगे, minus del V divided by del Y. तो वाई के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा, सुनना, ये वाला फंक्शन वाई के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा तो माइनस का सिक्स एक्स जेड कांस्टेंट आ जाएगा, वाई का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, two x square zero, three z square का हो जाएगा बच्चों माइनस का थ्री जेड स्क्वायर कांस्टेंट के बाहर, वाई का डिफरेंशिएशन वन। जब तुम यहां पर ई वाई को कैलकुलेट करोगे एट वन कॉमा वन कॉमा वन तो ये आ जाएगा बच्चों माइनस सिक्स और माइनस थ्री यानी कि minus nine volt per metre. Everyone minus nine volt per metre आया, आया कि नहीं, आया कि नहीं? क्लियर है बच्चों? जल्दी से जल्दी से, यहां पर अगर आपके स्टेटमेंट्स क्लियर नहीं आएंगे तो फिर मुझे वो नहीं समझ आएगा कि हां आप तक मैं प्रॉपर पहुंच पाया या नहीं पहुंच पाया, ठीक है। क्लियर है बच्चों? बहुत सिंपल सा क्लियर है। अच्छा, इसी तरह से हम निकालेंगे सर यहां पर ई जेड। ई जेड को कैसे निकालोगे? Minus of del V divided by del Z, ठीक है, और ये हो जाएगा minus of D divided by D Z. यहां पर लिखोगे sir six x y z minus two x square था और प्लस था थ्री वाई जेड स्क्वायर। अब देखो जरा, जब आप जेड के रेस्पेक्ट में करोगे तो जेड वन हो जाएगा, that would be minus x y और जेड का डिफरेंशिएशन वन हो गया। फिर ये तो हो जाएगा माइनस आपका जीरो और प्लस हो जाएगा सर यहां पर कितना, तो माइनस हो जाएगा, ये माइनस अंदर जाके इंटू करेगा तो माइनस होगा, तीन दूनी छह, सिक्स वाई जेड बच्चे, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं। ई जेड का वैल्यू तुम्हें चाहिए, ई जेड का वैल्यू तुम्हें चाहिए one comma one comma one पर, so that coming out to be minus six और this is also minus six minus twelve volt per metre. So total electric field क्या होगी? हाँ, जो सवाल मैंने आपसे पूछा है electric field E at one comma one comma one, ये क्या होगी? तो ये होगी ई एक्स वेक्टर प्लस आप लिखोगे सर ई वाई वेक्टर और प्लस आप लिखोगे sir E Z vector, right everyone? Clear है कि नहीं? अरे भाई थम्स अप करके बताओ यार, मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है? सर माइनस का टू आई के पाया सर, माइनस का नाइन जे के पाया सर, माइनस का ट्वेल्व के के पाया सर। क्लियर है sir ji, this is the answer, this is the answer. इसका मतलब तो ये है, इसका मतलब तो ये है कि अगर मुझे ये सारी चीजें गिवन हैं, अगर मुझे ये सारी चीजें गिवन हैं तो मैं पोटेंशियल से इलेक्ट्रिक फील्ड बना सकता हूं। I can create electric field from the potential one, right? अच्छा, अब बच्चा ये सोचता है, एक बात बताओ जनाब, अगर ये बात है, है ना, अगर ये बात है कि electric field E is equals to minus of del V by del R अगर आपके पास है, तो आप यहां पर डेल वी को minus of E dot D R ऐसे भी तो लिख सकते हैं। मैंने कहा बात तो बिल्कुल सही है आपकी, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहां पर अगर आपने ऐसा लिखा तो इसके भी क्लियर अलग-अलग तीन स्टेटमेंट्स बनकर सामने आएंगे। सुनिएगा ध्यान से क्या क्या। तो जब तुम लिखते हो डेल वी को, है ना, और इंटीग्रेट अगर तुमने इसको किया तो ये बनेगा पोटेंशियल डिफरेंस, और ये पोटेंशियल डिफरेंस जाएगा कुछ इस तरह से माइनस बाहर, और ये बनेगा सर आपका ई डॉट डी आर। अब सुनिएगा, ई को तुम क्या लिख सकते हो, ई को तुम लिख सकते हो ई एक्स आई केप, ठीक है। तुम ई को क्या लिख सकते हो, ई वाई जे केप, और तुम ई को क्या लिख सकते हो sir, E Z K cap, depending upon different three three values बच्चों। हालांकि इतना टफ नीट में कभी नहीं देगा, ठीक है। और डेल्टा आर को तुम क्या लिखोगे, डेल्टा आर को तुम लिखोगे D X I K plus तुम लिखोगे डी वाई जे केप और प्लस तुम लिखोगे यहां पर D Z K cap. Everyone इतना क्लियर हुआ। अब तुम यहां पर सिंपल स्टेटमेंट बना लो भैया। तो तुमने लिखा सर माइनस का ये क्या हो जाएगा ई एक्स, और तुम यहां पर लिखोगे डी एक्स, क्या हो जाएगा सर आपका x initial to x final. फिर यहां पर हो जाएगा माइनस ये तुम्हारी क्या हो जाएगी E Y, separate separate different integration, ठीक है। ये हो जाएगा Y initial to Y final, और ये प्लस की जगह माइनस हो जाएगा सर, this is आपका ई जेड, और इनटू में आप लिखोगे सर डी जेड, ये हो जाएगा Z initial to Z final. एक सवाल करवाता हूं इस पर बेस्ड, राइट एवरीवन। इस पर बेस्ड करते हैं हम एक सवाल प्यारा सा, जिससे आपको ये सारी चीजें सीखने को मिलेंगी कि सर जब इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है, ये एनालिसिस कब काम आएगी सर, ये एनालिसिस काम कब आएगी, ये एनालिसिस कब काम आएगी, ठीक है। ये क्या पूछ रहा है बच्चा कि ये एनालिसिस कब काम आएगी, ठीक है। मैं मेडिकल की तैयारी कर रहा हूं, मैं डॉक्टर बनूंगा तो मैं इसे कब यूज करूंगा। तो डॉक्टर बनने में तो तुम क्या ही यूज करोगे, लेकिन तुम्हें डॉक्टर बनने के लिए एग्जाम देनी है, और एग्जाम देने के लिए आपको ये आना चाहिए, क्योंकि अच्छे मार्क्स अगर तुम्हें लाने हैं तो फिर तो ये सब सीखना पड़ेगा, राइट। तो जब इलेक्ट्रिक फील्ड आपको गिवन होगा, जब इलेक्ट्रिक फील्ड आपको गिवन होगा और पोटेंशियल डिफरेंस आपको पूछा होगा, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस आपको पूछा होगा, तो इस सिचुएशन में ये कहानी आपको काम आएगी। कैसे? सवाल के साथ बात करते हैं, है ना। हवा में हाथ पैर तो हम वैसे ही नहीं चलाते बच्चों, सवाल पर बात करते हैं। एक एग्जाम्पल आपके लिए मैंने बनाया, ध्यान से सुनिएगा। बोल रहा है electric field E is equals to 100 divided by x square I cap में दिया हुआ है, that must volt पर मीटर बच्चों, यूनिट क्या दी है, वोल्ट पर मीटर। आपको बोला है पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा between, between x equals to 2 to x equals to 3। These are the limits बच्चे, these are the limits, ठीक है। दिया है क्लियरली क्वेश्चन में कि डेल्टा वी क्या होगा between x equals to 2 to x equals to 3, right. सुन रहे हैं सभी लोग?
बहुत बढ़िया, ठीक है। अब एक बात करते हैं सर, ये आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू दिया हुआ है, ये आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू दिया हुआ है, और मैंने आपसे क्या कहा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या दिया, as a function of x दिया, केवल और केवल आई कैप में है, तो तुम सीधा लिख दोगे सर कि यहां पर जो डेल्टा we होगा वो हो जाएगा माइनस ऑफ ई एक्स और इनटू में तुम लिखोगे डी एक्स केवल, ठीक। क्या लिखा था, एक्स इनिशियल से एक्स फाइनल तक। कहां बोला x equals to two to x equals to three, यानी कि ये हो गया तुम्हारा इनिशियल पॉइंट, ये हो गया तुम्हारा फाइनल पॉइंट, खत्म। करो कैलकुलेट। तो बच्चों जब तुमने कैलकुलेट किया तो ये आया माइनस, यहां पर तुम रखोगे सर टू टू थ्री लिमिट जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा hundred divided by x square और इनटू में तुम लिखोगे डी एक्स। अब तो खैर आसान सा इंटीग्रेशन है, तो ये हो गया माइनस हंड्रेड बाहर और इसका इंटीग्रेशन हो गया माइनस का वन बाई एक्स और ये हो जाएगा सर आपका two two three, minus minus आप यहां पर क्या कर देंगे सर, प्लस हो जाएगा, so that formula comes out to be hundred और ये आ गया सर आपका one by x two two three, upper limit minus lower limit करो सर हंड्रेड, तो ये हो जाएगा sir one divided by three minus one divided by two, upper limit minus lower limit, solve किया सर आंसर आया, ये आ जाएगा सिक्स, ये आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आ रहा है बच्चे माइनस का हंड्रेड डिवाइडेड बाई सिक्स वोल्ट्स, है ना, that much is the potential difference between the two point. ये पोटेंशियल डिफरेंस का आंसर हो गया, खत्म खत्म, ठीक है। So these are the values and it's really very simple one. हाँ जी बिल्कुल ठीक है। तो यार अब देखो थोड़ा सा मुझे है ना, थोड़ा सा यहां पर बस यही एक था इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल के बीच में रिलेशन, Equipotential Surfaces, Dipole वाला वीडियो मैं आज बनाकर आपको रात को फिर से ग्यारह बजे हमारी क्लास होगी, ठीक है। आज रात ग्यारह बजे फिर से एक क्लास हम रखेंगे क्योंकि व्हाट is happening अभी मुझे थोड़ा सा एक मेडिकल इमरजेंसी की वजह से है ना, राइट, साइनिंग ऑफ करना पड़ेगा। तो खैर anyways I hope you enjoy today's session, मजा आया, क्लियर है कि नहीं? हाँ जी, hundred by six plus hundred by six क्यों? हाँ नहीं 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 नहीं, ये यहां पर टू माइनस थ्री होगा ना, ये इधर टू जाएगा इधर थ्री जाएगा, तो माइनस का सही है, माइनस का सही है। लिमिट, लिमिट रख के भी तो सॉल्व करो, लिमिट रख के भी तो सॉल्व करो, ठीक है। सो राइट एवरीवन, है ना। तो चलो अब प्रैक्टिस session में मुलाकात करते हैं शाम को कितनी बजे? प्रैक्टिस session में मुलाकात करते हैं शाम फाइव थर्टी पर, इवनिंग फाइव थर्टी पी एम पर मुलाकात करते हैं आप लोगों से, ठीक है। प्रोफाइल को जाकर फॉलो कर लेना, ठीक है। आज शाम को क्लास है बच्चों जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है और चैट सेक्शन में भी पिन किया हुआ है, कोड यूज कर लेना M S live to unlock the free special classes.
आज हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के क्वेश्चंस पर मंथन प्रैक्टिस session रखा हुआ है बच्चों, और कल सुबह सात बजे मंथन प्रश्नोत्तरी भी है, राइट। Unacademy के सब्सक्रिप्शन के बारे में जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है कि we are about to start a course from twelfth March बच्चों, राइट। दर्पण का उसका नाम होगा, तो दर्पण का एक नया कोर्स शुरू हो रहा है जो कि 2022 के एस्पिरेंट्स को हम टारगेट करके लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है, राइट। तो यहां पर जो है आ, सारी फैसिलिटीज आपको अवेल करा रहे हैं बच्चों, कंट्री के टॉप एजुकेटर्स के साथ आप यहाँ पर अवेल कर पाते हैं चीजें, और कई सारी बैचेस लॉन्च हुई है, जैसे अचीवर्स बैच है, यहाँ पर अर्ली एंथूज बैच है बच्चों, और Unacademy का कॉम्बैट जो सेवेंथ ऑफ मार्च यानी कि संडे को होने वाला है सुबह ग्यारह बजे से, आप उसके लिए जरूर Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद में go to the plus section, select NEET UG category and then get subscription. उसके बाद मल्टीपल ऑप्शन में से I would like to recommend you one year का एंड टू ईयर का प्रोग्राम बच्चों, जो यहां पर आपको दिख रहा है ना, वन ईयर का एंड टू ईयर का प्रोग्राम, इसको लेने से आपको क्या होगा, बेनिफिट होगा मैक्सिमम, ठीक है। तो आप कोड यूज कर सकते हैं एमएस लाइव, जिससे आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा and you will be able to get the subscription as well, right. तो मिलते हैं आप लोगों से अगली कक्षा में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, all the very best, ठीक है, सी या।